आसंसुल के हीरापूर्थाना चेतर के रहमत नगर नई बस्ती में पुराने बिवात को केंदर कर एक युवक पर अपने सातियों के साथ मिलकर धारदार हतियार से हमला करने का आरोप है इस हमले में एक ही परिवार के चार सदस से घायल हो गए गायलों को इलाज के लिए आसंसुल जिला अस्पताल ले जाया गया इस घटना को लेकर इलाके में संसनी फैल गई सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुँची और इस मामले में दो लोगों को गिरफतार कर लिया सुत्रो से प्राप्ट जानकारी के अनुसार रहमत नगर इस्तित नई बस्ती के रहने वाले अफताप खान के बेटे कबीर के साथ आजाद बस्ती निमासी तबरेज की कुछ दिन पहले बिवाद हुआ था बताया जाता है कि सनी बार की देर साम तबरेज नई बस्ती इलाके में अपनी बहन के घर गिया था इस दवरान तबरेज और कभीर के बीच बिवाद होने लगा और देखते ही देखते मामला मार फिट तक जा पहुँचा आरोप है कि कुछ देर बाद तबरेज अपने कुछ दोस्तों के साथ कभीर के घर पहुँचा और धारदार हतियार से हमला कर दिया बीच बचाओ के दवरान कभीर के भाई सोहराब और बहन चांदरी हीना भी घायल हो गये बाद में उनकी चीख पुकार सुनकर जब आस पड़ोस के लोग मौके पर पहुचे तो हमलावर फरार हो गये गटना की सूचना मिलते ही आसनसुल दुर्गापूर पुलिस कमिशनरेट की एसीपी इपसिता दत्ता और हीरापूर थाना के परभारी सौमेंदर सिंग ठाकूर मौके पर पहुचे पुलिस ने इस मामले में तबरेज और समसेर को गिरपतार कर लिया कौन दोग हम लाएं कि आदमियों को हम चहरा तर पाइडाल लेंगे मान नाम तो वाकिब नहीं है क्या नाम है आचा ठीक है अपताब भाई का बड़ा लाका बड़ा लाका चान कितना उमर होगा उसको उमर होगा जाके ऐसे रहे होगा ऩरफ पतेदा। पूच से पूचा हाँ कं अ आसम सुल से संतोस मंडल की रिपोर्ट पब्लिक टाइम्स ठोटे तेरी पहली मोटर साइकल कैसी होगी मुझे तो ऐसी चाहिए जो ज्यादा चले और नम भी ठीके तो तयार हो जा जोटे अरे मोटर साइकल लेने के लिए है Honda की सौ आ रही है जो ज्यादा चले ज्यादा ठीके आ रही है Honda की सौ अंडा के बरोसे के साथ